ये बच्चे लोग कैसे हैं सारे ज़रूर बताना, मैं भी ठीक हूँ। आज देखा तो मेरा जो गार्डन में ड्रैगन फ्रूट प्लांट है, मार्च महीने में इसका केयर कैसे करना चाहिए दिखाऊंगी। उसके पहले मैं दिखाती हूँ मेरा प्लांट कौन सा गमले में। देखो इधर दो पॉट है, पॉट में लगा दिया था चार साल पहले। ये बहुत सारे फ्रूट होता है इस मिडिल में एक पिलर दे दिया, पिलर के इधर देखो रूट पकड़ लिया और ऊपर में ऐसा टावर दे दिया। ये टावर का अंदर झूलता है, ये जो ब्रांच होता है, ब्रांच इधर से झूलता है। तो ये ऐसा करके मैं ड्रैगन फ्रूट प्लांट को सेट किया। तो इधर थोड़ा थोड़ा करके काट भी दिया था पहले, देखो काट के अभी तो इधर देखो बहुत सारे प्लांट काट के फेंक दिया। और काटने का बाद ये छोटा छोटा जो ब्रांच आ रहे हैं, अभी देखो इधर छोटा छोटा ब्रांच इधर आ रहे हैं। इस बार ये तो अप्रैल मई मास से ये फ्रूट आना स्टार्ट हो जाता है, इसीलिए ये जो पॉट है, पॉट के अंदर दो तीन इंच जो मिट्टी मैं उठा दिया, उठा के रख दिया। तीन चार दिन से इधर खुला रख दिया। रखने का बाद अभी मैं इसे क्या सार दूंगी वो भी दिखाती हूँ। तो चलो, दोनों पॉट में देने के लिए मैं ऐसा काउडंग कंपोस्ट ले लिया। ये सालों पुराना है, तो पुराना काउडंग कंपोस्ट लिया और इधर दो मुट्ठी मैं डालूंगी बोन मिल। ये बोन मिल और काउडंग कंपोस्ट ये ड्रैगन फ्रूट का बहुत अच्छा खाना है। और थोड़ा दे देती हूँ चूना। ये चूना देने से ये कैल्शियम भी पा जाते हैं और ये मिट्टी का जो फंगस लगता है वो भी चला जाएगा, कीट वगैरह सब ख़त्म हो जाएगा। तो देखो ऐसा मैं ये जो सार इधर मिक्स्ड कर लिया, ये दोनों पॉट में दे दूँगी। दोनों पॉट के लिए मैं बना लिया। देखो इधर मैं पॉट में दे देती हूँ आधा आधा जो रह गया इधर जो पॉट है पॉट में डाल देती हूँ। ये डालने का बाद इसके ऊपर मैं मिट्टी चढ़ा दूँगी। ये ड्रैगन फ्रूट प्लांट को रासायनिक सार वगैरह पसंद नहीं है, इसलिए ये ऑर्गेनिक सार बहुत पसंद है। और ऑर्गेनिक सार देने से ये जो फ्रूट होता है, फ्रूट का टेस्ट भी ज़्यादा अच्छा होता है। और ये एक एक फ्रूट का ढाई सौ ग्राम तक होता है। तो देखो मैं दोनों पॉट में ये सार डाल दिया और अभी इसके ऊपर ये गार्डन का जो मिट्टी है, ये मिट्टी डाल दूँगी। मिट्टी से ये सार को मैं ढक दूँगी। ढकने का बाद मैं पानी डाल दूँगी। ये पानी डालूँगी। पानी, ये ड्रैगन फ्रूट प्लांट का पानी ज़्यादा पसंद नहीं है, तो अभी ये बहुत दिन से मैं पानी नहीं दिया, तो प्लांट आप लोग देख रहे हैं ये प्लांट कैसे हो गया। अभी भर के मैं पानी दे दूँगी। ये देखो एक बार दो तीन मग मैं पानी डाल दूँगी, पानी ओवर ड्रेन हो जाएगा। ऐसा मिट्टी इधर है, पानी जम जाएगा तो ये जो प्लांट है ये गल जाएगा, इसका जो रूट है, क्योंकि ये तो कैक्टस टाइप का प्लांट है, ये ज़्यादा पानी पसंद नहीं करते। लेकिन मैं अभी सार डाला तो ज़्यादा पानी दे दिया। इस उसके बाद मैं हफ्ते तक पानी नहीं डालूँगी। उसके बाद जब पानी डालूँगी तो एक एक पॉट में एक ग्लास, एक ग्लास दो सौ मिलीलीटर मैं पानी डालूँगी और नहीं ज़्यादा नहीं, ऐसा करके मैं डाल दिया। तो देखो मेरा ये मार्च महीने ये ड्रैगन फ्रूट प्लांट में ऐसा ही कर दिया। इसके बाद और मैं सार नहीं दूँगी और इसका तो कीट नहीं लगता है तो स्प्रे करने की कोई बात ही नहीं है। ऐसा करके मैं रख देती हूँ। इसके बाद दिखाऊंगी ये प्लांट में कितना फ्लावर आते हैं। फ्लावर जितना आएगा फ्रूट भी उतना ही आएगा। तो वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा ना?